हेलो दोस्तों, papad से snacks बना लेंगे और चटनी के साथ वो भी बहुत टेस्टी रहता। पानी को बॉयल करके तीन टमाटरों को लेके कट लगा के डालेंगे और उसके साथ में जो है ना ड्राई चिल्ली रहती ना, उसको भी डालकर बॉयल के लिए छोड़ देंगे। आलू को लेकर मैं तीन आलू को बॉयल कर ली थी, उसका स्किन निकालना, निकाल कर जो है अच्छे से मैश कर लेना। अब जो है ना हमारे ये बॉयल हो गए टमाटर, हम इसको पानी से अलग करके ठंडे के लिए छोड़ देंगे। उसके उसके बाद हम जो है सो ना गाजर, कैप्सिकम, प्याज को लेके छोटे छोटे काट लेंगे। काट कर जो है ना एक पैन लेंगे। पैन लेकर हम उसमें ट्वेंटी एम एल तेल डालकर छिला हुआ और कटा हुआ लहसुन डालकर ज़्यादा देर नहीं भुनना, जैसे ही लाइट हुए बाद में से अभी जो काट लिए थे ना वो सब सारी चीज़ें इसके अंदर डालना। डालकर इसके अंदर एक चम्मच नमक और एक चम्मच हल्दी, तो आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच मिर्ची डालकर हम इसको ये गाजर कैप्सिकम का पानी सूखने तक अच्छे से भून लेना। स्वीट कॉर्न भी डालकर हम उसको थोड़ी देर भून लेना। प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा मेरे चैनल को, thank you. अब ये जैसे ही सूखा हो जाता है उसके अंदर जो है सो ना चिल्ली फ्लेक्स और ऑरिगानो डालकर हम थोड़ी देर इसी तरह भून लेना, जल्दी सूख जाता। अब ये इसके मैं अभी जो मैश कर लिए सो आलू है ना वो डालकर वो अच्छे से मिक्स हुए जैसा धीमी आंच रख दे के हम मिक्स कर लेना। इसको निकाल लेंगे और ठंडे के लिए छोड़ देंगे। ये टमाटर जो है ना बॉयल के लिए लिए थी ना, उसका स्किन निकाल कर ग्राइंडर में डालेंगे और मिर्ची भी डालेंगे। उसके साथ थोड़ा सा एक कटा कोतमीर ले लेके डालकर हम इसको ग्राइंड कर ग्राइंड कर लेंगे, नरम पेस्ट बना लेंगे। थोड़ा सा पैन लेके उसमें पैन ले लेके उसमें तेल डालेंगे और कटा छिला वाला लहसुन डाल दे के जो पीस लिए सो पेस्ट है ना वो डालेंगे। नमक एक चम्मच, हम मिर्ची एक चम्मच डालकर हम इसको पानी सूखा होने तक भून लेंगे। सूखा हुए तक जैसे चटनी का शक्ल आने तक कर लेंगे। ये देखिए आ गया, देखिए इसके बाद हम इसको भी क्या करेंगे, निकाल के रख लेंगे। अब ये जो ठंडा हो गया ना, इसमें मोज़रेला चीज़ या कुछ भी है ना ठंडे में डाल दे के चीज़ को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद एक papad लेके हम उसको पानी लगा लेंगे दोनों तरफ से, अच्छा सा पानी लगाए तो नरम हो जाता। अब ये बना लिए सो मसाला उसके अंदर डालना, डालकर हम फिंगर से हाथ से जो है ना हम अच्छे से कॉर्नर को दबा लेना। कच्चा है ना वो थोड़ी देर दबाने के बाद वो दब जाता और सूखता। अब उसको हम गरम गरम तेल में, ठंडे तेल में नहीं डालना, गरम गरम तेल में डालकर हम फ्राई कर लेना। ज़री देर में फ्राई हो जाता है, उसको टर्न कर लेके फिर थोड़ी देर जैसे ही लाइट ब्राउन कलर का आता ना उसको हम निकालेंगे। मगर बहुत टेस्टी रहते भाई, एक बार आजमा के देखिए। ये देखिए मैं तोड़ के भी बताती हूँ आपको, देखिए।